हेलो किसान भाइयों, फिर से स्वागत है आपका NJ Farming में। किसान भाइयों, आज हम लोग जो है वो उन्नत नस्ल और अच्छा बच्चा कैसे छांटे अपने फार्म के लिए, इस बारे में मैं जानकारी दूंगा और लाइव जानकारी दूंगा कि छोटे-छोटे जो बच्चे रहते हैं उनसे आप अगर फार्मिंग स्टार्ट करते हैं तो वो किस तरीके से आपका छोटा बच्चा आपके फार्म के लिए बेस्ट होगा, ये आपको सारी जानकारी हम इस वीडियो में देने वाले हैं। तो आप गौर से ये वीडियो पूरा देखिएगा। और जो नए किसान हैं हमारे चैनल पे नए जो आए हुए हैं उनसे निवेदन है कि वो सब्सक्राइब कर ले, और नए किसान हैं और पुराने किसान जो हमारे वीडियो को देख रहे हैं, अगर कोई नया किसान उनसे कोई एडवाइस मांग रहा है तो कृपया ये वीडियो जो है उनको आप शेयर कर दीजिए कि उनको हेल्प हो जाए। ठीक है किसान भाइयों, चलिए अब शुरू करते हैं वीडियो और देखते हैं कि जो छोटा बच्चा होता है वो किस तरीके से होता है और उसमें क्या-क्या फ़ायदा होता है कि आने वाला कल में आपको परेशानी ना हो। जैसा कि मैं आप लोगों को बताता हूं कि मैं अपने फार्म पे होटल वेस्ट ही देता हूं सभी जानवरों को। आप देख रहे हैं कि अभी सभी को खाना मिल चुका है और हमारे जानवर जो हैं वो खा करके सब सो रहे हैं। तो आज हमारा जो टॉपिक है उस टॉपिक पे हम बात करते हैं और थोड़ा छोटा जानकारी हम आपको देते हैं। उसके लिए आपको इस वीडियो में पूरा बना रहना पड़ेगा। आप देखिए ये जो अभी आपको यहाँ पे दिख रहा होगा आठ बच्चे सात बच्चे जो आपको दिख रहे होंगे ये सारे TND हैं, लेकिन इसमें से जो है वो कुछ छांटा गया बच्चा हुआ है। कहने का मतलब है कि हमारे फार्म के लिए जो नया फार्मर हैं, जो नया फार्मिंग कर रहे हैं, उनके लिए अभी हमारे पास सबसे बेहतर बच्चा जो होता है वो कैसा होता है, मैं आप लोग को बता देता हूँ कि जब कोई फीमेल, जब कोई फीमेल बच्चा देती है, देखिए सबसे पहले आप समझिए ये दो TND हमारे पास आ रहा है, इसमें से आप खुद से जजमेंट कर सकते हैं कि एक का कान जो है वो बड़ा है और एक का कान जो है वो छोटा है। तो छोटा कान वाला भी TND है और बड़ा कान वाला भी TND है। बशर्ते इसमें क्या होता है मैं आपको बता दूं कि ओरिजिनल TND जो होता है वो ओरिजिनल TND बना कैसे है, वो भी एक क्रॉस ब्रीड है दोस्तों। क्रॉस ब्रीड कहने का मतलब है TND किस चीज़ से बना है, टैमवर्थ और देसी के मेल से बना है TND। टैमवर्थ जो कि इंग्लैंड का ब्रीड था और TND जो है, सॉरी जो देसी था वो उड़ीसा से लिया गया था, और दोनों को क्रॉस करा के संयोग करा करके संयोग करवा करके एक ब्रीड निकाला गया, वो TND है। TND का मतलब क्या है दोस्तों कि TND एक ऐसा जानवर है जिसको आप कुछ भी दीजिए, जैसे कि अभी आप देख रहे हैं वीडियो में कि इसमें दिया गया है खाना होटल वेस्ट, ये होटल वेस्ट भी खा लेगा, हरा चारा के ऊपर भी हो जाएगा। जैसे कि आप लोग को मालूम है हमारे चैनल पे आप देख सकते हैं, अभी मैं आपको लाइव भी दिखा देता हूँ कि जो भी हरा चारा होता है ये सुअर खाते हैं और होटल वेस्ट भी खाते हैं। ये TND बनाने का मेन मकसद था कि जो रूरल एरिया में रहते हैं मतलब ग्रामीण क्षेत्र में जो किसान रहते हैं, देखिए अभी मैं इसको तोड़ रहा हूँ और मैं दूँगा आपके सामने। TND बनाने का जो मेन कारण जो था, वो था कि रूरल एरिया में रहने वाले जितने भी फार्मर हैं, वो फार्मर भी अच्छे तरीके से अपना फार्म को चला सके, हरा चारा खिला करके चला सके। आप देखिए, अभी मैंने आपके सामने TND को एक ये मुनगा का पेड़ है, सभी के फार्म पे होना चाहिए या तो फिर खेत खलिहान में, उसको मैंने दिया और ये जो है वो बहुत अच्छे तरीके से खा रहा है। कहने का मतलब है TND इसलिए बनाया गया दोस्तों कि हर मौसम में रहने के लिए, हर मौसम में ये रह जाता है और कुछ भी खा करके ये TND आपका ग्रो करता है। आप लाइव देख सकते हैं कि हमारे पास जो जानवर है वो कुछ भी खा रहा है, कुछ भी कहने का मतलब हरा चारा भी खा रहा है और इनको हम लोग होटल वेस्ट पे प्रॉपर रखे हुए हैं, ठीक है। और TND बनाने का और सारा फ़ायदा है कि इसमें जो है वो कुछ ऐसी बीमारियाँ होती है जो कि बीमारी आपके फार्म पर आने ही नहीं देता है। जैसे कि TND में कभी भी चर्म रोग का बीमारी नहीं आता है दोस्तों। आप इसको किसी भी मौसम में रखिए, किसी तरह का फार्म बना करके रखिए। देखिए हमारा जो फार्म है, एक हमारा जो फार्म है ये आपको पूरा हैवी कंस्ट्रक्ट मिलेगा, एक जो है वो आपको जुगाड़ू तरीके से मिलेगा और एक जो है वो ओपन है। यहाँ पे दोस्तों हमारा ट्रेनिंग होता है। जैसे कि मैं आप लोगों को बता दूं कि हमारे पास हर महीने में ट्रेनिंग होता है और यहाँ पे यही बताया जाता है कि आप जो है वो TND रखने से आपको फ़ायदा क्या है, आप कैसे TND को रख सकते हैं। अभी देखिए आपके सामने ये कुछ भी खा लिया और किसी भी तरीके से यह रह रहा है। कोई ज़रूरत नहीं है दोस्तों कि वाटर निपल होना चाहिए। देखिए मैंने भी वाटर निपल में पैसे खर्च किया था पर ये बेकार चला गया, वाटर निपल सक्सेसफुल नहीं है ग्रामीण क्षेत्रों के लिए। तो TND जो है वो बेस्ट है ग्रामीण क्षेत्रों के लिए। अब हम थोड़ा सा जान लेते हैं कि हमारा जो ओरिजिनल ब्रीड होता है वो कैसा होता है। देखिए उसके पहले मैं आपको एक और बात बता देता हूँ कि जो हम लोग मेल रखते हैं क्रॉसिंग के लिए, जो मेल रखते हैं, आप देख सकते हैं कि इसका जो शीर्ष है और इसका जो विरसन है, आप देखिए नीचे शीर्ष और विसरण जो है इसका पूर्ण तरीके से विकसित है। और जो भी अड़िया का शीर्ष और विसरण पूर्ण तरीके से विकसित होगा वो जानवर जब भी क्रॉस करेगा फीमेल से तो अच्छा खासा बच्चा देगा। तो किसान भाइयों अभी देख लिए आप कि ये हरा चारा जो है वो बहुत अच्छे तरीके से खा लिया। अब क्या है कि जो मोटा डंठल है, देखिए उसको चबा करके इसने क्या किया, छोड़ दिया। मोटा डंठल जो है वो चबा करके ये लोग क्या करता है, छोड़ देता है। ये बड़ा जानवर का हो गया दोस्तों। मैं आपको दिखाता हूँ कि छोटे जानवर जो हैं हमारे पास, ये भी जो है वो कुछ भी खाने के लिए तैयार होते हैं। अभी जैसे कि मैंने वहाँ हरा चारा छोटा सा एक फेंका पत्ता, आप देखिए उसको ये लोग खाना शुरू कर दिए। कहने का मतलब है कि आप जो हैं, जो आप दे रहे हैं, चारा दे रहे हैं, वो TND के लिए कुछ भी बेहतर होता है। तो आप कोशिश कीजिए कि अपना जो भी नया फार्म बना रहे हैं वो TND से बनाइए, TND से फार्म स्टार्ट कीजिए और TND से अगर आप स्टार्ट करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। ये देखिए अभी मैंने इनको भी दिया है हरा पत्ता एक, आप देख सकते हैं कि ये लोग भी छोटे बच्चे जो है वो खाना शुरू कर दिए। तो आप जजमेंट कीजिए। चलिए हम लोग अब आते हैं मेन बात पे कि हम लोग जो है वो बच्चा आखिर ख़रीदे तो कौन सा ख़रीदे। किसान भाइयों देखिए, जो आप अगर ब्रीडिंग के लिए जानवर ख़रीद रहे हैं तो आप लोग को भी मालूम है कि एक फ़ीमेल जो है वो कम से कम आठ नौ दस बच्चा देती है। तो आठ में से दस बच्चे में से सारा बच्चा जो होता है वो ब्रीडिंग के लिए बढ़िया नहीं होता है। उसमें से कुछ बच्चे जो है वो छांटना पड़ता है, उसका सारा गुण देखना पड़ता है कि ये हमारे ब्रीडिंग के लिए सही होगा या नहीं होगा। जब भी आप खरीदिए बड़ा कान वाला खरीदिए। बड़ा कान वाला ख़रीदने से आपका क्या होगा कि वो जानवर बहुत जल्दी ग्रोथ करेगा और आपका फार्म में जो लीटर साइज होगा वो भी बहुत अच्छे अच्छा होगा। और जो लास्ट का बच्चा होता है, जैसे कि कोई जानवर दस बच्चा दिया, दस बच्चा में आपको जो है वो लास्ट का जो बच्चा होता है, लास्ट के जो बच्चे होते हैं वो नहीं लेना है क्योंकि वो कमज़ोर होता है, वो उसका जो ग्रोथ रेट होता है वो बहुत कम होता है। और दूसरी बात कि आप अभी एक फ़ीमेल देखिए, आपके पास दो यहाँ पे पिगलेट है, एक पिगलेट जो है वो गोल है और दूसरा पिगलेट जो है उसका पीछे देखिए, पीछे का भाग जो है इसको आप लोग गौर से देखिएगा कि पीछे का भाग जो है वो कमज़ोर है। आप देख सकते हैं इस फीमेल को कमज़ोर है, लेकिन TND ही है। वो क्या होगा कि आपका ग्रोथ जो है वो बहुत धीरे धीरे करेगा। आप जब भी बच्चा छांटिए तो थोड़ा अच्छा बच्चा छांटिए, ख़राब बच्चा अगर छांटिएगा तो आपका फार्म जो है वो ख़राब हो जाएगा। और अधिकतर किसान भाई लोग क्या करते हैं, जो नए किसान होते हैं वो ठग जाते हैं। किसी नए फार्मर से लेते हैं, सॉरी कोई नया फार्मर किसी पुराने फार्मर से लेते हैं तो पैसे के लालच में क्या होता है कि वो लोग ठग देते हैं और ठगने के बाद जो है उनको काफ़ी लॉस हो जाता है। और कब पता चलता है, जब चार महीना छः महीना आठ महीना हो गया तब। देखिए ये जो जानवर है, जो ये जानवर को मैं जो भी डिनोट कर रहा हूँ, ये देखिए ये जानवर जो है उसका पूरे तरीके से इसका शरीर जो है वो पूरा मस्त है। ऐसा जानवर अगर आपको मिलता है तो आप बेहिचक खरीदिए। ये दो महीना ढाई महीने का बच्चा है और बहुत तंदुरुस्त बच्चा है। ठीक है किसान भाइयों, अगर आपको बच्चा लेना हो या ट्रेनिंग लेना हो तो आप हमसे संपर्क करके आप ले सकते हैं। हमारा जो नंबर है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर हमारा फ़ोन नहीं उठता है, मैं किसी कारण से बिज़ी रहता हूँ, तो आप हमें व्हाट्सअप कर दीजिए, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। ठीक है किसान भाइयों, हमारे चैनल के साथ बने रहिए। अगर आपको विशेष जानकारी और चाहिए तो आप दिए हुए नंबर पे व्हाट्सअप करके आप जानकारी हासिल कर सकते हैं। ठीक है किसान भाइयों, आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। और जो पुराने किसान भाई हैं जो हमारे वीडियो को देखते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करके रखे हैं, वो नए किसान तक ये वीडियो पहुंचाने का कष्ट करें और नए किसान को सपोर्ट कीजिए कि वो फार्मिंग में आगे बढ़ सकें। ठीक है किसान भाइयों, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद।